देश आजाद होता है और आजादी के बाद हमारी भारत सरकार को ये एहसास होता है कि नहीं, सबके साथ न्याय दिलाना है, बट सरकार वही थी। कहीं ना कहीं सरकार में राजस्व प्राप्ति की अपेक्षाएं तो थी। अंग्रेज भारत को पूरी तरह से शोषित करके गए थे। राज्य की सबसे बड़ी जिम्मेदारी थी कि भारत को रिकंस्ट्रक्ट करना, भारत का पुनर्निर्माण करना। और पुनर्निर्माण करने के लिए विकास के लिए धन चाहिए था, रेवेन्यू चाहिए था। इसलिए जो सोर्सेज ऑफ रेवेन्यू है वो भारत सरकार छोड़ना नहीं चाहती थी। इसलिए स्वतंत्र भारत में जो उन्नीस सौ बावन की प्रथम वन नीति बनाई गई आफ्टर independence, जो फर्स्ट फॉरेस्ट पॉलिसी बनाई गई थी उन्नीस सौ बावन में, इस फॉरेस्ट पॉलिसी में जनजातियों को वन भूमि पर अधिकार देने की बात को बहुत ज्यादा महत्व प्रदान नहीं किया गया। यानी उन्नीस सौ बावन की जो वन नीति थी उसमें जनजातियां और वन के बीच में विलगाव बना रहा, जो विलगाव अंग्रेजों ने उत्पन्न किया था। कोई बहुत महत्वपूर्ण कदम नहीं उठाए गए और जनजातियां इस समय भी, इस वन नीति में भी कई तरह के अधिकारों से वंचित रही। अनुसूचित जनजातियों और वनों के मध्य विलगाव और जनजातियां कई तरह के अधिकारों से वंचित। थोड़ा बहुत इन पर ध्यान तो दिया गया, शेड्यूल्ड किया गया, इनको शेड्यूल्ड कास्ट के रूप में पिछड़ा समुदाय माना गया, इनके विकास के लिए प्रयास शुरू किया गया। बट उन्नीस सौ बावन में कोई स्पष्ट रूपरेखा के द्वारा इनको वह अधिकार जो अंग्रेजों के पहले वन भूमि पर इनका विद्यमान था वो नहीं रहा। इसी बीच ट्राइबल डेवलपमेंट के लिए नेहरू जी का पंचशील का सिद्धांत आता है और इस पंचशील के सिद्धांत में एक सिद्धांत था कि जनजातियों को वन भूमि पर उनके परंपरागत अधिकार प्रदान किए जाए। परंपरागत अधिकार जो परंपरा से चला आ रहा था, जिसको अंग्रेजों ने छीन लिया था। लेकिन पंचशील के सिद्धांत या नेहरू जी के सिद्धांत के अकॉर्डिंगली जनजातीय विकास नीति तो बनाई गई, लेकिन इसको इंप्लीमेंट प्रॉपरली नहीं किया गया, क्योंकि कहीं ना कहीं वन से एक अच्छा राजस्व प्राप्त हो रहा था और सरकार उस राजस्व को छोड़ना नहीं चाहती थी, इसलिए बहुत ज्यादा ध्यान नहीं दिया गया। सत्तर का दशक आया, इधर सरकार वन को अलॉट कर देती थी, उद्योगपति वनों की कटाई करते थे, उस वन उत्पाद से अपना उद्योग धंधा चलाते थे। वनों की ढेर सारी अवैध कटाई भी सरकारी मशीनरी और इन ठेकेदारों के मिली भगत से चल रही थी और धीरे धीरे वन खत्म हो रहे थे। इधर पूरे दुनिया में सत्तर का दशक पर्यावरण संरक्षण का दशक रहा। सत्तर के दशक में दुनिया को पता चला कि जिस तरीके से पर्यावरण प्रदूषित हो रहा है, विकास के जिस रास्ते पर हम चल रहे हैं, इस रास्ते पर अगर हम यूं ही चलते रहें तो पर्यावरण इतना ज्यादा प्रदूषित हो जाएगा कि हमारी अगली पीढ़ी इस दुनिया में नहीं जी पाएगी, हमारी अगली पीढ़ी इस दुनिया में विकास का लाभ नहीं ले पाएगी। फलतः सस्टेनेबल डेवलपमेंट पर बल दिया जाने लगा और इसका असर इन बातों पर भी पड़ा। अब सरकार को भी लगा कि नहीं, वन के संरक्षण पर भी ध्यान देना चाहिए, क्योंकि वन का संरक्षण भी पर्यावरण के लिए बेहतर है। उन्नीस सौ अस्सी में उन्नीस सौ अस्सी में एक वन संरक्षण अधिनियम पारित किया गया। ये वन अधिनियम नहीं था, वन अधिनियम उन्नीस सौ सत्ताईस ही चला आ रहा है, ध्यान रखना। एक अलग से वन संरक्षण अधिनियम पारित किया गया। वन अधिनियम उन्नीस सौ सत्ताईस के पीछे का जो पर्पस था वो था वन पर राज्य का नियंत्रण स्थापित करना। लेकिन उन्नीस सौ अस्सी में जो वन संरक्षण अधिनियम पारित किया गया, इसका उद्देश्य था वन को संरक्षित करना, वनों की कटाई को रोकना, जैव विविधता को, बायोडायवर्सिटी को संरक्षण प्रदान करना, वन जीवों की रक्षा करना। अब समझ में आ रहा है कि इसके पीछे का पर्पस क्या था। इसके पीछे environment एंड इकोलॉजी विद्यमान था। ये जनजाति और वन के मध्य के संबंधों पर फोकस्ड ये अधिनियम नहीं था उन्नीस सौ अस्सी। इसकी मैं थोड़ी सी चर्चा केवल कर दिया इसलिए कि ये क्रम समझते रहो कि क्या घटनाएं घटित हो रही थी। इसके बाद उन्नीस सौ अट्ठासी में हमारी नई वन नीति विकसित की जाती है, बनाई जाती है, forest policy nineteen eighty eight. पहली प्रथम वन नीति आजादी के बाद उन्नीस सौ बावन में बनाई गई और वन और जनजातियों के मध्य के संबंधों को, सहजीवी संबंधों को, सहयोगी संबंधों को स्वीकार नहीं किया गया। ये जनजातियां वन से अलगावित रही, अधिकारों से वंचित रही। लेकिन चूंकि नेहरू जी के पंचशील के सिद्धांत में वन भूमि पर जनजातियों के परंपरागत अधिकारों को मान्यता देने की बात कही गई थी, ये नीति भारत सरकार ने एडॉप्ट की थी, इसलिए एक संशोधित वन नीति की जरूरत थी और उन्नीस सौ अट्ठासी में संशोधित वन नीति आती है। यानी सोच सकते हो कि उन्नीस सौ अट्ठावन में पंचशील का सिद्धांत आता है, बीस साल बाद, तीस साल बाद अट्ठासी में वन नीति आती है और इस वन नीति में पहली बार स्वीकार किया जाता है कि नहीं, वन और जनजातियों के मध्य का सहजीवी संबंध, सहयोगी संबंध ऐतिहासिक रहा है, इसलिए इन परंपरागत अधिकारों को जनजातियों को प्रदान किया जाना चाहिए। अब जब अट्ठासी में वन नीति बनाई जाती है तो वन संरक्षण अधिनियम अस्सी को थोड़ा सा मॉडिफाई किया जाता है, संशोधन अट्ठासी में किया जाता है। उस वन नीति के बाद इसकी चर्चा करने की जरूरत नहीं है, बट अट्ठासी में इस बात को स्वीकार कर लिया गया उन्नीस सौ अट्ठासी की वन नीति में कि अनुसूचित जातियों और वनों के मध्य के संबंधों को जो परंपरागत संबंध था, जो ऐतिहासिक संबंध था, उसको स्वीकार किया जाना चाहिए और इस जनजातियों के वन पर अधिकारों को प्रदान किया जाना चाहिए। चाहिए अनुसूचित जनजातियों और वनों के बीच सहजीवी संबंधों की स्थापना पर बल, इनके अधिकारों को प्रदान करने पर बल, और यहीं से इनके अधिकारों को प्रदान करने की बात शुरू होती है। लेकिन ये बात शुरू होकर के इंप्लीमेंट होते होते अट्ठारह साल बीत जाते हैं और दो हज़ार छह आ जाता है। दो हज़ार छह में आपका नया कानून बनता है, वन अधिकार अधिनियम दो हज़ार छह, जो आज के हमारे टॉपिक में प्रमुख है, जिसको कि आज हम लोग पढ़ेंगे। और इस वन अधिकार अधिनियम दो हज़ार छह के माध्यम से सरकार द्वारा सरकार द्वारा इस वन भूमि पर जनजातियों के परंपरागत अधिकारों को प्रदान करती है, प्रदान किया जाता है।